जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। Daily read book में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग 17 जनवरी 2021 का पेपर देखेंगे और यह पेपर फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है और यह N T P C C B T one का पेपर है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और आज का पेपर जो होगा सैंतालीसवां पेपर होगा, यानी इससे पहले हम लोग छियालीस पेपर का अध्ययन कर चुके हैं। अगर आपने उन सभी पेपर को नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट लिंक दिया हुआ है, वहां से आप एक एक करके देख लीजिए, ताकि आन, आगे आने वाले एग्ज़ाम में जैसे group D, SSC, MTS, CBT two या अन्य कोई एग्ज़ाम जैसे बिहार एसआई का एग्ज़ाम हो या यूपीएसआई का एग्ज़ाम हो, तो उन सभी एग्ज़ाम में आपको बहुत ही लाभदायक होगा, लाभदायक सिद्ध हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और एक बात और, अगर आप चाहते हैं कि इन सभी पेपर का पीडीएफ फ्री में मिले तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही Telegram link दिया हुआ है, वहां से आप टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए और सब सारे पीडीएफ आप बिल्कुल में डाउनलोड कर लीजिए और अच्छी तरह से उसको एनालिसिस कीजिए, पढ़िए और समझिए। पीडीएफ को एकत्रित करने से कोई फ़ायदा नहीं, जब तक आप उसको उपयोग में नहीं लाएंगे आपको कोई फ़ायदा नहीं हो सकता है। इसलिए आप अच्छी तरह से पढ़ते रहिए, समझते रहिए। चलिए आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। और इस वीडियो में हम लोग जनरल अवेयरनेस के प्रश्नों को पढ़ते हैं और बार-बार हम इन शुरुआत में इंट्रो इसलिए देखते हैं क्योंकि बहुत से दोस्त इस चैनल पर नए जुड़ते हैं, पहला वीडियो देखते हैं तो उनको आइडिया नहीं लगता है कि कौन सा पेपर है, हो रहा है और किसका किस चीज़ का वीडियो बनाया जा रहा है और इस वीडियो में क्या चीज़ को समझाने का प्रयास किया जा रहा है। तो इसलिए शुरुआत में इंट्रो देना हमको बहुत ही आवश्यक होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कार्गो सेवा सेवा क्षेत्र की डैश गतिविधियों का एक हिस्सा है, तो इसका आंसर होगा तृतीयक। ऐसे भी सेवा क्षेत्र तृतीयक क्षेत्र होता है। अगला प्रश्न है, वह कौन सी भारतीय चित्रकला शैली है जिसमें शुद्ध सोने और कीमती पत्थरों की सजावट है और इसमें हिंदू देवताओं विशेष रूप से भगवान कृष्ण को दर्शाया गया है? तो इसका आंसर होगा तंजौर पेंटिंग। अगला प्रश्न है, बॉम्बे डेक्कन में पहली राजस्व बंदोबस्ती का संचालन किस वर्ष में हुआ था? तो इसका आंसर होगा 1820 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, भारत में डैश एक भ्रष्टाचार निरोध संस्था है जो लोक प्राधिकारियों द्वारा किए जाने वाले कुप्रबंध के खिलाफ व्यक्तियों से प्राप्त शिकायतों की जांच कर सकती है। तो इसका आंसर होगा लोकपाल।
अगला प्रश्न है, भारतीय राजमार्ग संपर्क के उत्तर दक्षिण और पूर्व पश्चिम कॉरिडोर में कॉरिडोर डैश में एक दूसरे को प्रतिच्छेद करते हैं, तो इसका आंसर होगा झांसी। अगला प्रश्न है, चार शब्द दिए गए हैं और तीन समान है और एक असमान है, तो असमान को चुनना है। बसंत, तूफान, सर्दी, शरद। तो ये ऋतु है, बसंत ऋतु, शरद ऋतु, सर्दी, जबकि तूफान अलग है। अगला प्रश्न है, विश्व की पहली रोबोट कौन थी जिसे किसी देश की पूर्ण नागरिकता हासिल हुई? तो इसका आंसर होगा सोफिया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला बलित पर्वतों का उदाहरण है? तो हिमालय है इसका आंसर। अगला प्रश्न है, जनसंख्या वृद्धि के सिद्धांत को किसने विकसित किया? तो इसका आंसर होगा माल्थस ने। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प प्लास्टर ऑफ पेरिस के बारे में सत्य नहीं है? तो इसका आंसर होगा पानी से गीले होने पर प्लास्टर ऑफ पेरिस में कोई परिवर्तन नहीं होता है, ये गलत है, जबकि प्लास्टर ऑफ पेरिस सफ़ेद होता है, सही बात है। टूटी हुई हड्डियों की मरम्मत के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग किया जाता है, यह भी सही बात है। सजावटी डिजाइन बनाने के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग किया जाता है, यह भी सही है। अगला प्रश्न है, 1944 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के महानिदेशक के रूप में किसने पदभार संभाला और हड़प्पा की खुदाई का जिम्मा लिया? तो इसका आंसर होगा रेम व्हीलर। अगला प्रश्न है, 1 मई 2016 को शुरू की गई वह कौन सी योजना है जो गरीबी रेखा से नीचे के परिवारों की महिलाओं को निःशुल्क एलपीजी कनेक्शन प्रदान करती है? तो इसका आंसर होगा प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प विद्युत धारा के तापन प्रभाव का उदाहरण नहीं है? तो इसका आंसर होगा पंखे की कार्यशीलता। अगला प्रश्न है, भारतीय निर्यात संगठन के महासंघ द्वारा विकसित मोबाइल ऐप जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार करने के लिए आवश्यक जानकारी की एक विस्तृत श्रृंखला प्रदान करता है उसे डैश कहा जाता है। तो इसका आंसर होगा निर्यात मित्र। अगला प्रश्न है, डैश एक पौधा है जो जंगल में उगता है और इसकी पत्तियों पर नुकीले रोम होते हैं जो गलती से छू जाने पर दर्द का कारण बनते हैं। तो बिच्छू, इसको कहते हैं बुच्छी, बिच्छू बूटी नेटल्स, इसको आम बोलचाल में कबछुआ भी कहते हैं, जिसको लगा दो इसको इतना नोचने लगता है कि नाम मत लो। वोल्ट मीटर एक ऐसा यंत्र है जो डैश की उपस्थिति का पता लगा सकता है। तो इसका आंसर होगा विभवांतर।
अगला प्रश्न है, भारत का कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व 2018 में बायोस्फीयर रिजर्व यूनेस्को के विश्व नेटवर्क में शामिल होने वाला भारत का ग्यारहवां बायो, बायोस्फीयर रिजर्व बन गया है? तो इसका आंसर होगा कंचनजंगा। और कंचनजंगा कहाँ है? तो सिक्किम में है। नंदा देवी उत्तराखंड में है, पंचमढ़ी मध्य प्रदेश में है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर होगा टोक्यो, जापान में। अगला प्रश्न है, इनमें से किस स्विस पेशेवर टेनिस खिलाड़ी ने आठ विंबलडन खिताब और लगातार पांच यूएस ओपन खिताब जीतकर एक रिकॉर्ड बनाया है? तो इसका आंसर होगा रोजर फेडरर। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे लंबा राजमार्ग कौन सा है? तो एन एच चौवालीस है भारत का सबसे लंबा राजमार्ग। प्रसिद्ध सिंधु घाटी स्थल मोहनजोदड़ो की खुदाई किस प्रख्यात भारतीय पुरातत्वविद द्वारा की गई थी? तो इसका आंसर होगा आर डी बनर्जी। अगला प्रश्न है, भूमध्य सागर और लाल सागर को कौन सी नहर जोड़ती है? तो इसका आंसर होगा सुएज नहर। इसको याद करने के लिए भूल याद रखिए, भूमध्य सागर, लाल सागर। इनमें से कौन सा, इनमें से कौन वर्तमान पदासीन मुख्य न्यायाधीश एस ए बोबडे से पूर्व भारत के मुख्य न्यायाधीश थे? तो इसका आंसर होगा रंजन गोगोई। अगला प्रश्न है, भारतीय डैश भारतीय वर्दीधारी सैनिकों को वीरता के लिए युद्ध के दौरान दिया जाने वाला उच्चतम सम्मान है। तो परमवीर चक्र है सर्वोच्च सम्मान। अगला प्रश्न है, नाभिकीय ऊर्जा के विकास से संबंधित कौन सा भारतीय संगठन कोलकाता में स्थित है? तो इसका आंसर होगा परिवर्ती ऊर्जा साइक्लोट्रॉन केंद्र। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा स्थल शिल्प कलाओं के उत्पादन से संबंधित नहीं है? तो इसका आंसर होगा मांदा। मांदा कहाँ है? तो जम्मू कश्मीर में है। राउरकेला, भिलाई, बोकारो, विशाखापत्तनम आदि डैश के केंद्र हैं। तो इसका आंसर होगा लोहा और इस्पात उद्योग। अगला प्रश्न है, उस विकल्प का चयन करें जिसका तीसरे पद के साथ वही संबंध है जो दूसरा पद दूसरा पद का पहले पद से है। तो सुई सिलना तो कैंची काटना, सुई से सिलाई की जाती है तो कैंची से कटाई की जाती है। अगला प्रश्न है, फोर्ट विलियम का निर्माण ईस्ट इंडिया कंपनी ने करवाया था। इस किले के निर्माण स्थल के लिए डैश गांव को उजा उजाड़ा गया था। तो इसका आंसर होगा गोविंदपुर।
निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है? तो इंस्टाग्राम सर्च इंजन नहीं है, जबकि याहू, गूगल और बिंग सर्च इंजन है। फलों में मीठेपन के लिए कौन सी शर्करा उत्तरदायी है? तो इसका आंसर होगा फ्रक्टोज। अगला प्रश्न है, विद्युत धारा मापने के लिए प्रयुक्त होने वाले यंत्र को डैश कहा जाता है। तो इसको आंसर होगा ए मीटर। लोकसभा की पहली महिला स्पीकर के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो इसका आंसर होगा मीरा कुमार। एनालॉजी टेस्ट का प्रश्न है, धीरे, शांत, उत्तेजित, क्रुद्ध। अगला प्रश्न है, स्टार्टअप इंडिया डैश मंत्रालय का एक प्रमुख कार्यक्रम है। तो इसका आंसर होगा वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय। किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति मृत्युदंड की सजा पाए हुए व्यक्ति को क्षमा, फांसी, स्थगन या सजा में कमी कर सकते हैं? तो इसका आंसर होगा अनुच्छेद बहत्तर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन निर्धारित करता है कि विभिन्न प्रोग्राम इंटरनेट पर डेटा का आदान प्रदान कैसे करते हैं? तो इसका आंसर होगा हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल यानी एच टी पी। इसरो के सबसे शक्तिशाली rocket G S L V M K three को डैश उपनाम दिया गया है। तो इसका आंसर होगा फैट बॉय। और इसरो की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था और इसका मुख्यालय बेंगलोर में स्थित है। अगला प्रश्न है, डैश संयुक्त राष्ट्र की विशिष्ट एजेंसी है जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्वास्थ्य संबंधी मामलों का निर्देशन और समन्वय करती है। तो इसका आंसर होगा डब्ल्यू एच ओ। और डब्ल्यू एच ओ की स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में हुआ था और इसका मुख्यालय जेनेवा में स्थित है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच चौवालीस किन दो स्थानों को आपस में जोड़ता है? तो इसका आंसर होगा श्रीनगर से कन्याकुमारी। बाईस जुलाई 2019 को चंद्रयान टू को कहाँ से लॉन्च किया गया था? तो इसका आंसर होगा श्रीहरिकोटा एल्टीट्यूड रेंज। अगला प्रश्न है, ये ऑड मैन आउट का प्रश्न है, घटना, वृद्धि करना, आगे ले जाना, बढ़ाना। तो इसका आंसर होगा घटाना, क्योंकि सब इंक्रीज है, सब, बाकी बात सब डिक्रीज, एक डिक्रीज है। पचासी, क्वेश्चन नंबर पचासी है, डैश को मोतियों के शहर के रूप में जाना जाता है। तो इसका आंसर होगा हैदराबाद। क्रिकेट बल्ला, टेनिस रैकेट।
प्रकृति प्राकृतिक तो पोषण पोषित। नवीनतम मूल अद्वितीय समान, तो इसका आंसर होगा समान। और में आउट कर है, इसमें चार में से एक को चुनना है। तो इस वीडियो में इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में फिर नेक्स्ट पेपर के साथ मुलाकात होगी। और तो हम लोगों ने सैंतालीस पेपर को कवर कर लिया है, अब अड़तालीसवां पेपर में फिर मुलाकात होगी। तब तक आप पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, समझते रहिए, जो आपको डाउट है वो सीखते रहिए। जय हिंद, जय भारत।